तो क्या दोस्तों आपको ऐसा लग रहा है किचन में कोई ऐसा पार्ट है जो वास्तु अनुसार गलत है? क्या वास्तु के अनुसार डाइनिंग टेबल बिल्कुल सही लगाई गई है? क्या कोई ऐसी चीज और आपके माइंड में खटक रही है जो वास्तु के अनुसार गलत है? जी हाँ दोस्तों, एक और चीज है जो वास्तु के अनुसार गलत है। जय माता दी दोस्तों। फ्रेंड्स, आज नवरात्रा स्पेशल की फोर्थ वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। बात करेंगे प्लॉट डिटेल्स की। आप लोग देख सकते हैं 45 फीट बाई 40 का प्लॉट है। टोटल 1800 वर्ग फुट और 200 गज का हमारा प्लॉट रहेगा। प्लॉट साइज एकदम परफेक्ट है। उसके बाद फेसिंग की बात करें तो South Facing हमारा प्लॉट रहेगा और प्लॉट के चारों साइड में क्लाइंट का अपना ही एरिया है, तो हम चारों साइड में विंडोज दे सकते हैं। रिक्वायरमेंट की बात करें तो इस प्लॉट को हमें 4BHK डिज़ाइन करना है फुल्ली वास्तु के हिसाब से। रिक्वायरमेंट्स जैसे कि आपका 4 तो बेडरूम्स रहेंगे जिसमें 2 के साथ में अटैच टॉयलेट देना है और 2 में अटैच्ड ड्रेसिंग रहेगा। उसके बाद open modular kitchen with dining area और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वो है लॉबी ड्राइंग हॉल बड़ा यहाँ पर देना है, ठीक है। उसके बाद स्टेयरकेस घर के अंदर से एक सिट आउट ओपन पोर्च है और फ्रंट में थोड़ा सा गार्डन एरिया भी देना है। आइए दोस्तों, अभी मैं आपको लेके चलता हूं डायरेक्टली डिजाइन पर। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस 200 गज के प्लॉट में दोस्तों कितना सुंदर घर का नक्शा यहाँ पर बनाया गया है। मतलब कि बहुत मन से दोस्तों मैंने ये नक्शा बनाया है आप लोगों के लिए। South Facing ऐसा नक्शा आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा पूरे यूट्यूब पर। आइए दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूं इस नक्शे को और साथ में कंप्लीट वास्तु के बारे में भी बात करते चलेंगे। सबसे पहले दोस्तों फ्रंट में आपको सीट आउट मिलता है। यहाँ पर सीट आउट से जैसे ही एंट्री पॉइंट पर आते हैं, ये है आपका मेन डोर। काफ़ी अच्छा मेन डोर हमने यहाँ पे गैलरी पैसेज यहाँ पर दिया हुआ घर में जाने के लिए। घर में एंट्री करने से पहले आपको फ्रंट में ही एक बड़ी ओपन पोर्च मिल जाती है। उसके बाद फ्रंट में बहुत ही अच्छा घर को सुंदर बनाने के लिए हमने ये ग्रीन एरिया यहाँ पर दिया हुआ है। अभी हम चलते हैं घर में। जैसे ही घर में एंटर करते हैं आपको लेफ्ट में एक बेडरूम मिल जाता है। दोस्तों साइजेस देखिए काफ़ी अच्छे हैं, वार्डरोब्स रखने के बाद भी साइजेस काफ़ी अच्छे आएंगे। देखिए 12 फीट 2 इंचेस बाई 12 फीट 9 इंचेस का बेडरूम है। उसके बाद आप लोग आगे चलेंगे, आपको राइट साइड में यहाँ पर किचन मिल जाती है। देखिए कितनी सुंदर किचन है, ओपन मॉड्यूलर किचन है with the dining area. Sizes भी काफ़ी अच्छा है, एल शेप में आपकी स्लैब लगाई गई है। दोस्तों फिर से एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए कि ये दोनों चीज़ें मैंने आप लोगों से पूछी थी कि इन चीज़ों को हम क्या बोलते हैं, आप लोगों ने कुछ कमेंट नहीं किया, तो इस वीडियो में कमेंट करके बताइए, फिर मैं आपको रिप्लाई दूंगा। नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करें, वास्तु क्या सही है चीज़ों का। जैसे कि सबसे पहले हम बात करें अपनी एंट्री की बिल्कुल सही है हमारा एंट्री का वास्तु। उसके बाद हमारी पोर्च भी बिल्कुल ठीक है एज पर दी वास्तु। उसके बाद साउथ में हमारा ये वाला बेडरूम बनाया गया है जो कि वास्तु अनुसार बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, साउथ ईस्ट में किचन बनाई गई है, बिल्कुल करेक्ट है। तो क्या दोस्तों आपको ऐसा लग रहा है किचन में कोई ऐसा पार्ट है जो वास्तु अनुसार गलत है? जैसे कि सबसे पहले आपकी ईस्ट साइड में देख सकते हैं यहाँ पर गैस लगाई गई है जो वास्तु अनुसार बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर सिंक आपकी बिल्कुल गलत है क्योंकि साउथ में लगाई गई है। सिंक हमेशा नॉर्थ ईस्ट साइड में लगा लीजिए, नॉर्थ में लगा लीजिए और ईस्ट में भी लगा सकते हैं। उसके बाद फ्रिज की लोकेशन आपकी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हम दोस्तों आगे चलते हैं, डाइनिंग एरिया आपको ईस्ट में मिल जाता है। फिर से एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए, क्या वास्तु के अनुसार डाइनिंग टेबल बिल्कुल सही लगाई गई है? चलिए मैं बताता हूं, बिल्कुल गलत तरीके से लगाई गई है। सही तरीका क्या होता है आपको मैं यहां पर दिखाता हूं। डाइनिंग टेबल को प्लेस करने का इस तरह से आपको डाइनिंग टेबल लगानी है दोस्तों, ठीक है। आप लोग यहां पर देख सकते हैं डाइनिंग टेबल इस तरह से दोस्तों यहाँ पर लगाई जानी चाहिए। अब उसका रीज़न क्या है, यहाँ पर रीज़न ये आ जाता है कि अभी जो लोग फेसिंग करके बैठेंगे, देखिए मैंने आपको पहले पिछली वीडियो में बताया था, ईस्ट में, वेस्ट में और नॉर्थ में आप अपना फेस करके खाना खा सकते हो, लेकिन साउथ में कभी भी फेस नहीं करना है। तो आप लोग बोलेंगे अभी यहाँ पर तो ये वाली सिटिंग हम यहाँ से हटा देंगे, एक तो ये वाली और एक ये वाली, ताकि लुक बनी रहे। ये दोनों सेटिंग्स आपकी बढ़िया है, लेफ्ट साइड की और आपकी ये राइट साइड की, ठीक है। यहाँ तक वास्तु क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट अभी हम लोग आगे चलते हैं। आपको यहाँ पर ये सीढ़ी मिल जाती है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद सीढ़ियों की प्लेसमेंट जो है वो दोस्तों बिल्कुल गलत है, क्योंकि सीढ़ियाँ यहाँ पर ईस्ट में बनाई गई हैं। मैंने आपको बताया था कि साउथ में कंप्लीट वेस्ट में अपनी स्टेयरकेस बना सकते हैं, ईस्ट में नहीं बना सकते। अगर ईस्ट में बनाना चाहते हैं तो लाइट वेट स्टेयरकेस बनानी है और ऐसी स्टेयरकेस जो आपके घर की एनर्जी को ब्लॉक ना करें। देखिए ईस्ट साइड में हमने यहाँ पर प्रॉपर विंडो भी दी गई है, तो क्रॉस वेंटिलेशन का भी प्रॉपर ध्यान रखा गया है। जैसे कि दोस्तों सबसे ज़्यादा माय फेवरेट चीज़ जो है इस प्लान में, वो मैंने आपको यहाँ पर डिक्लेयर कर देता हूँ, वो है ये मेरी लॉबी। दोस्तों बड़ी और लग्जरी लॉबी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। साइजेस दोस्तों बताने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग सामने देख सकते हैं thirty feet nine inches by thirteen feet की लॉबी लग्जरी है दोस्तों। उसके बाद क्रॉस वेंटिलेशन की बात करें, देखिए लॉबी में फुल्ली वॉल पर हमने यहाँ पर एक बड़ी विंडो दी है दोस्तों, सनलाइट की कोई कमी नहीं रहेगी और यहाँ पर एक विंडो है तो क्रॉस वेंटिलेशन की भी कोई कमी नहीं है। सोफा सेटिंग दोस्तों देख सकते हैं कितनी अच्छी की गई है यहाँ पर, और सामने बहुत ही अच्छा लग्जरी एलसीडी।
पैनल दोस्तों आप अगर आप करा देंगे विद फॉल सीलिंग डिज़ाइन तो घर में मज़ा आ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। लॉबी से आप आगे आते हैं तो आपको एक और यहाँ पर बेडरूम मिल जाता है। अगर ये कमरा साउथ वेस्ट वाला मकान मालिक करेगा, वास्तु के अनुसार बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। नेक्स्ट हम आगे चलते हैं, आपको राइट साइड में एक और यहाँ पर बेडरूम मिल जाता है नॉर्थ ईस्ट में, ट्वेल्व बाई ट्वेल्व का साइज काफ़ी अच्छा, वेंटिलेशन की कोई दिक्कत नहीं है। इसी रूम के साथ में आपको एक अटैच यहाँ पर ये ड्रेसिंग रूम मिल जाता है, उसके साथ में आपको एक अटैच्ड टॉयलेट भी मिल जाता है। साइज इसकी कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट आप बाहर आते हैं, आपको देखिए लॉबी में एक बहुत अच्छी जगह पे हमने ये वॉश बेसिन भी प्लेस किया हुआ है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट हम आगे चलते हैं, आपको एक यहाँ पर ये कॉमन टॉयलेट मिल जाता है दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट आगे चलेंगे, आपको एक और बेडरूम मिल जाता है जिसमें अटैच टॉयलेट और ड्रेसिंग रूम दिया गया है। दोस्तों ये वाला पार्ट बिल्कुल करेक्ट है वास्तु के हिसाब से, क्योंकि नॉर्थ वेस्ट में है। क्या कोई ऐसी चीज और आपके माइंड में खटक रही है जो वास्तु के अनुसार गलत है? जी हाँ दोस्तों, एक और चीज है जो वास्तु के अनुसार गलत है। जैसे कि यहाँ पर ये टॉयलेट बनाया गया, ये थोड़ा सा ईस्ट की साइड में झुका हुआ है, तो ये टॉयलेट दोस्तों गलत है। इस टॉयलेट को यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, आई होप कि डिज़ाइन आप लोगों को बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया है, बहुत सारे लोगों की कमेंट्स होती हैं कि हमें डिज़ाइंस इस तरह से टू डी में ज़्यादा समझ में नहीं आता, तो चलिए दोस्तों अभी मैं आपको इस प्लान का एक बेसिक सा थ्री डी ओवरव्यू दिखाता हूँ, किस तरह से आपका ये प्लान रहेगा। ठीक है तो दोस्तों जैसा कि आप लोग सामने देख सकते हैं, ये हमारा टू डी प्लान है। अब इसको मैं आपको थ्री डी में दिखाता हूं कि आपका प्लान किस तरह से थ्री डी में रहेगा। दोस्तों देखिए, ये आपको अभी थोड़ी-थोड़ी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि हमारा घर थ्री डी में किस तरह से रहेगा। अगर आपको अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो चलिए मैं थोड़ा सा आप लोगों के लिए आसान कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, अभी आई थिंक आपको थोड़ी सी चीज़ें और भी ज़्यादा क्लियर हो गई होंगी। जैसे कि सबसे पहले एंट्री करते ही आपको यहाँ पर ये पोर्च मिलेगा, जो दो ये कॉलम्स हमने लगाए हैं, यहाँ पर आपका पोर्च आ जाएगा, छत आ जाएगी। यहाँ पर आपको स्टेप्स मिलेंगे, स्टेप से आप अपने घर में जाएंगे और फ्रंट में आपको एक बेसिक सी ये एक गार्डनिंग हमने यहाँ पर दी हुई है। घर में एंटर करते ही आपको दो यहाँ पर रूम मिल जाएंगे, दो फ्रंट में ये विंडोज़ यहाँ पर हम दे देंगे। उसके बाद नेक्स्ट आपको दोस्तों देखिए यहाँ पर ये किचन मिल जाती है। ठीक है, किचन के बाद दोस्तों हम लोग आगे चलेंगे तो आपको यहाँ पर एक डाइनिंग एरिया मिल जाता है। देखिए ये हमारी स्टेयरकेस इस तरह से रहेंगी। स्टेयरकेस के नीचे यहाँ पर हम लोग विंडोज़ वगैरह प्लेस कर देंगे यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर फुल वॉल पर मैंने बताया था आपको विंडो लगाएंगे, जिसकी वजह से यहाँ पर जो हमारी सोफ़ा सिटिंग होगी और सामने देखिए यहाँ पर ये हमारा एलसीडी पैनल इस तरह से लगाया जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आप लोग आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पर देखिए बैक साइड वाला रूम था, यहाँ पे राइट साइड वाला, और यहाँ पर देखिए ये हमारा ड्रेसिंग रूम मैंने दिया था ये। उसके बाद आपको ये लॉबी में इस तरह से ये वॉश बेसिन की जगह दी गई है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट आपको ये एक पूरा पैसेज मिल जाता है जो पीछे यहाँ पर ये इस रूम में जाने का जगह रहेगी, ठीक है। ये आपका एक कॉमन टॉयलेट हो गया, ये toilet with attach dressing room में आप लोग इस तरह से एंटर करेंगे दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ये आपका बैक साइड का रूम यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। ये आपका रूम हो गया, उसके साथ में अटैच टॉयलेट, ये आपका ड्रेसिंग रूम। तो दोस्तों एक बेसिक ओवरव्यू थ्री का कुछ इस तरह से रहेगा। दोस्तों अगर आपको नक्शा अच्छा लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नक्शे की pdf file download करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके डाउनलोड कर सकते हैं। अपने घर का नक्शा बनवाने के लिए भी आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, मेरी Contact Details भी आपके सामने है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। Thank you, bye bye.